विश्व की सबसे सुरक्षित इमारत थी अमित शाह जी, नया संसद भवन, विश्व की सबसे सुरक्षित इमारत। चार युवा सेंधमारी कर जाते हैं, चार युवा सेंधमारी कर जाते हैं और आपकी सुरक्षा के सारे दावे फेल हो जाते हैं। मां की दो लाइनें हैं, पढ़ रही हूं बेरोजगार बेटे के लिए। मां कह रही है, मां रोज रोज, मां रोज रोज बेटे की, बेटे की बेरोजगारी की वजह से मां रोज जेब देखे, मां रोज जेब देखे बेरोजगार बेटे की, कहीं जेब में, कहीं जेब में जहर सल्फास तो नहीं, क्योंकि बेरोजगारी पर तानाशाह सरकार के पास अल्फाज नहीं है। मां डरती है, बेरोजगार बेटे की रोज जेब देखती है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़े बता रहे हैं पैंतीस हजार पढ़े लिखे बेरोजगार युवाओं ने आत्महत्या कर ली। कितने? पैंतीस हजार युवा आत्महत्या कर गए हैं। आज संसद में rahul gandhi जी ने जब कहा सेंध मारी हुई है, गृह मंत्री जी हिम्मत दिखाइए, संसद में आइए, जवाब दीजिए। देश के गृह मंत्री कायर हैं, कमजोर हैं, संसद में आने की बजाय जवाब से भाग रहे हैं। Shame on you, shame on you. पर गृह मंत्री जी, आप जाते हैं टीवी चैनलों पर बात करते हैं, लेकिन संसद में बात नहीं होती। हमारे सांसदों ने सवाल पूछा, क्या हुआ? 140 से अधिक सांसदों को बर्खास्त कर दिया गया है। और वहीं पर भाजपा के सांसद जिसने पास दिया, जिसने घुसपैठ करवाई, उस पे एफआईआर नहीं होती है। उन पे एफआईआर हुई जो अपने आप को भगत सिंह का अनुयायी बता रहे थे। ये गलत है, ये सही, घर जाकर आप फैसला करिएगा कि ये जो चार युवा है ये कौन है। पहले जब हमला हुआ संसद भवन पर, वो हमलावर कौन थे 22 साल पहले जिन्होंने संसद में हमला किया? वो पाकिस्तान से आए हुए आतंकी थे, हाथ में हथियार थे। लेकिन ये जो युवा है, हम इनका समर्थन नहीं करते हैं, लेकिन सवाल उठता है कि ये जो चार युवा है, कोई हरियाणा से, कोई कर्नाटका से, कोई महाराष्ट्र से है, ये चार युवा भारत के हैं, ये चारों युवा गरीब परिवार के हैं, ये चारों युवा पढ़े लिखे बेरोजगार हैं। इन चारों युवाओं के हाथ में हथियार नहीं, डिग्री थी, और आपने उन चारों पर यूएपीए आतंकी धाराओं में आरोप लगाकर उन्हें पुलिस हिरासत में भेज दिया है। लेकिन भाजपा का सांसद आज भी आजाद घूम रहा है।
अगर तानाशाह सत्ता नहीं चाहती कि यहाँ पर जो युवा कांग्रेस का युवा करोड़ों देश के बेरोजगार युवाओं की आवाज बनकर आ जाया है, आप नहीं चाहते कि ये या वो करोड़ों युवा बेरोजगार यही कदम उठाने पर मजबूर हो जो वो उठाने पर मजबूर हुए हैं, तो आइए बेरोजगारी पर चर्चा करिए संसद में खड़े होकर। हम नहीं चाहते कि जो इन्होंने कदम उठाया, हरियाणा की नीलम बीएड एमएड लाइब्रेरी बच्चों के लिए चला रही है, गरीब परिवार से है, मां से जब पूछा, मां ने कहा डिग्री लेकर धक्के खा रही थी, आंदोलनों में जा रही थी बेरोजगारी के, हताश हो गई, भगत सिंह की किताब पढ़ते हुए भगत सिंह के रास्ते पर चल गई। क्या था भगत सिंह की लड़ाई, क्या थी? अंग्रेजी तानाशाह के खिलाफ थी, जुल्म के खिलाफ थी, देश की आजादी के लिए थी। भगत सिंह ने जो रास्ता अपनाया, अगर वो गलत था तो संघियों को सोचना होगा, सावरकर का रास्ता भी हम नहीं अपनाने वाले, माफी नहीं मानेंगे, मांगेंगे, इस संसद की चार दीवारी को हिलाएंगे। हम भगत सिंह नहीं बनने, लेकिन हम सावरकर भी नहीं बनेंगे। लेकिन भगत सिंह का खून आज हर की खून में खोल रहा है। सौ दिन का काउंटडाउन शुरू है। आप तैयार हैं? आप तैयार हैं? ये लड़ाई 24 की दहलीज पर पहुंच चुकी है। 24 की दहलीज पे खड़े हैं आप। सौ दिन बचे हैं आपके पास। इन सौ दिनों में आगे का रास्ता क्या होगा, मंजिल तरीके क्या होंगे, आप तय कर लीजिएगा। 28 दिसंबर कांग्रेस अपनी स्थापना के 138 वर्ष पूरे करने जा रही है। 10 लाख कांग्रेस का कार्यकर्ता भाजपा के गढ़ गढ़ नागपुर में ललकारेगा और इनकी दीवारों को हिलाएगा। 10 लाख कांग्रेस का कार्यकर्ता नागपुर पहुंच रहा है। कल india समूह की अलायंस की मीटिंग भी हुई है। कल 22 तारीख को india समूह के 28 दल इस सरकार के खिलाफ अपने अपने राज्यों और राजधानियों में निकलेंगे। आपसे भी कहूंगी, अब चुप बैठने का समय खत्म हो चुका है। rahul gandhi जी की भारत जोड़ो यात्रा ने आपको और हमें आगे का रास्ता दिखाया है। निकल जाइए घरों से इस सौ दिन में, वरना हम ही नहीं पूरा देश पछताएगा। हमारे 140 सांसदों को बर्खास्त करने के पीछे कारण क्या है? हमने तो सिर्फ इतनी मांग की गृह मंत्री जी आइए और जवाब दीजिए। हमारे 140 सांसद बर्खास्त होते ही संसद में बिल लेकर आए हैं और बहुमत के दम पर पास करवा दिया कि चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से, चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो कमेटी करेगी उससे मुख्य न्यायाधीश को बाहर कर दिया गया है, ताकि ये तानाशाह सरकार चुनावों से पहले अपने मन मुताबिक अपने चुनाव आयुक्त और अपने चुनावी दो सदस्यों की नियुक्ति कर सके, अपने मुताबिक चुनाव करा सके।
आपको एक एक मुद्दे को गंभीरता से सोचना और समझना होगा। हमसे बार बार पूछा जा रहा है, जिन्होंने सेंधमारी की आप उनके साथ खड़े हैं, आप उनका समर्थन करते हैं, हम उनके साथ नहीं खड़े। पर जिस मुद्दे को लेकर वो आए हैं, बेरोजगारी को लेकर हम उसके साथ खड़े हैं, हम बेरोजगारी के साथ खड़े हैं। पैंतीस हजार युवा बेरोजगार आत्महत्या कर रहे हैं, मां चिंतित है, बेटे की जेब में कहीं सल्फर तो नहीं, जहर तो नहीं। और आज अग्निपथ भर्ती योजना पे पूर्व सेना के प्रमुख ने चिंता जाहिर की है, ध्यान से सुनिएगा, और इस सरकार को चेतावनी दे रहे हैं। ये धमकी लगे धमकी, चेतावनी हो चेतावनी। सत्रह साल का नौजवान, क्या उम्र है? सत्रह साल, बारहवीं की पढ़ाई भी पूरी नहीं की, अग्नि भर्ती भर्ती में शामिल कर लिया है, आधुनिक हथियारों की ट्रेनिंग मिल चुकी है उसे। क्या है? अग्निपथ भर्ती के नाम पर आधुनिक हथियारों की ट्रेनिंग उस सत्रह अठारह साल के युवा को मिल गई है। सरहदों की खुफिया जानकारी मिल गई है, वो उस सरहद से चार साल में वापस यहीं आने वाला है। और अगर वो बेरोजगार रहा तो इनसे ज्यादा घातक हो सकता है वो। ये चेतावनी दे रहे हैं, संभाल लीजिए समय रहते इन्हें और उन्हें भी, जो आने वाले हैं आधुनिक हथियारों की ट्रेनिंग लेकर, वो कितने घातक हो सकते हैं। ये घातक मणिपुर आठ महीनों से जल रहा है। पुलिस थानों से हथियार, तीन हथियार हजार, तीन हजार हथियार लूट लिए गए, आपस में खून हो रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जी मणिपुर नहीं चाहते हैं। आज लोकसभा में, राज्यसभा के जो हमारे अध्यक्ष हैं, उपराष्ट्रपति, उनकी मिमिक्री की है, बहुत आहत है, किसी ने उनकी एक्टिंग कैसे कर ली। अरे प्रधानमंत्री जी, आपका वीडियो वायरल है, आप तो प्रधानमंत्री हैं, सर्वोच्च पद पर बैठे हैं, संसद के अंदर, संसद के भीतर, पटल पे आप किसकी मिमिक्री कर रहे हैं? ये रास्ता तो आपने दिखाया है, हमने तो सिर्फ आपको आईना दिखाया है, हमने आईना दिखाया है, और अब ये आईना दिखाने से हम डरेंगे नहीं। मैं हर युवा को कहूंगी, हुआ है, एक एक युवा इस सरकार की नींव हिला देगा। सौ दिन है, सौ दिन है, निकल जाइए अपने घरों से, उठा लीजिए कांग्रेस का तिरंगा झंडा अपने हाथों में। एक तरफ india अलायंस होगा और दूसरी तरफ तानाशाह सरकार सत्ता संवैधानिक संस्थाओं और पूंजीपति मित्रों के धन पर उतरेगी, और हम इस देश के करोड़ों युवाओं के दम पर निकलने वाले हैं, हम दम पर निकलने वाले हैं। आप सबको कहूंगी, जाति, धर्म, मंदिर, मस्जिद पे ये 22 का 24 का चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
भगवान श्री राम के मंदिर का निर्माण पूरा हो गया, हम बहुत खुश हैं और उसका स्वागत करते हैं। पर हम ये नहीं होने देंगे इस देश में प्रधानमंत्री जी कि पुलवामा में हमारी ही सरहद में चीन घुसता है, हमारे जवान शहीद होते हैं पुलवामा में, और आप शहीदों के शवों के इर्द गिर्द घूम घूम कर देश में जाकर 18 साल के वोटर से वोट मांगते हैं। ये अब नहीं होगा, ना मंदिर पे वोट मांगने देंगे आपको और ना शहीदों के नाम पर वोट मांगने देंगे आपको, मुद्दों पर लाएंगे आपको। लास्ट बात कह रही हूं, इस सरकार के तहत ना देश की सरहदें सुरक्षित हैं, ना देश की संसद सुरक्षित है और ना ही देश की बेटियां सुरक्षित हैं। लास्ट बात कह रही हूं, महिला हूं, आपके सबके घर में मां, बहन, बेटियां हैं, सब चिंतित हैं। कल भाजपा के विधायक को, सिटिंग विधायक है भाजपा का, 2014 में मोदी जी नारा दे रहे थे लाल किले से बेटी बचाओ, और भाजपा का उत्तर प्रदेश का विधायक हमारी नाबालिग बेटी के साथ बलात्कार कर रहा था 14 में। 24 हो गया, 10 साल लगे उस नाबालिग बेटी के पिता और भाई को न्याय मिलते मिलते, और अभी फैसला आया भाजपा के उस विधायक को दोषी करार दिया जा रहा है, लेकिन फांसी नहीं। नाबालिग बेटी के बलात्कार के दोषी को फांसी होनी चाहिए थी या कुछ सालों की सजा होनी चाहिए थी। सिटिंग विधायक कुलदीप सिंह सेंगर आपका नाबालिग बेटी के बलात्कार में अंदर है। ब्रजभूषण शरण आपका सिटिंग आज का सांसद संसद में बैठा और आपको शर्म नहीं आती प्रधानमंत्री जी, बेटी बचाओ का नारा देते हो। और साक्षी मलिक आज बता रहे हैं धनखड़ जी जाट है, उनकी एक्टिंग करके जाटों का अपमान है। मैं जाट भाइयों से पूछना चाहती हूं, क्या साक्षी मलिक जाट नहीं? क्या वो आपकी बहन नहीं? जब भाजपा के एक सांसद ने उसके गिरेबान में हाथ डाला तब जाट भाइयों की अस्मिता और उस पे आंच नहीं आई। धनखड़ की इज्जत इज्जत है, लेकिन क्या हमारी बेटियों की इज्जत इज्जत नहीं है कि बलात्कारी सांसद विधायक आपकी पार्टी में आज भी सम्मान से बैठे हुए हैं? बातें बहुत सी हैं, निकलेंगे पूरे देश में, आंदोलन करेंगे, देश के हर कोने पर जाएंगे, पर मैं भारतीय राष्ट्रीय युवा कांग्रेस का सलाम करती हूं। 19, 20, 21, 22, 23, 23 आ गया, हर बार संसद हुई और हर बार srinivas भाई, कृष्णा अल्लावरू जी, पूरे यहाँ पर जो हमारा परिवार खड़ा है, आपने हर बार जब संसद चलता है संसद का घेराव किया और इस सरकार को अपनी ताकत का एहसास कराया। आज कह रहे हैं आपने हल्के में ले लिया होगा हमारे पहले के संसद घेरावों को जो 22 और उससे पहले हुए हैं, लेकिन ये 24 के चुनावों के पहले का घेराव है, ये महंगा पड़ने वाला है। 100 दिन बचे हैं, अब आप नहीं बच पाएंगे। अब इस तानाशाह सरकार को घुटने पर लाने का काम आपको और हमें करना, ये कंधों पे आपकी, हमें युवा भारत कहा जाता है।
आबादी में हम विश्व में नंबर एक हो गए। चीन 140 करोड़ था तो हम 142 करोड़ हो गए हैं। और हमारे देश को युवा भारत कहा जा रहा है। क्यों? क्योंकि हमारा देश आपसे है, आप युवाओं से है। और ये हार युवा की नहीं होगी। अगर 24 में तीसरी बार मोदी जी हैट्रिक लगाने की बात और 400 पार कर रहे हैं, हमें गर्व है ये 400 पार का कीर्तिमान इतिहास अगर किसी के नाम दर्ज है तो वो श्री राजीव गांधी जी के नाम पर दर्ज है, जिसे चाहकर भी ये संघी और मोदी तोड़ नहीं पाएंगे। लेकिन आपको अब राहुल गांधी जी की ताकत बनकर बेरोजगारी एक मुद्दा, एक मुद्दा आपके लिए बेरोजगारी, निकल जाइए सड़कों पर और नींव हिला दीजिए। मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूं आप सभी को और बधाई देती हूं कि आज पूरी दिल्ली पुलिस पूरी दिल्ली खाली करके आपको रोकने के लिए यहां पर आकर खड़ी हो चुकी है। पर हम एक बार फिर कह रहे हैं, वो चार नहीं रुके, ये चार करोड़ जो देश में जिसकी आवाज बनकर आप आए हैं वो कैसे रोकेंगे? नहीं है आपके पास इतना दम और बल, आ जाइए, कर लेंगे चौबीस में मुकाबला। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। देश की युवा बेबाक निडर आवाज महिला नेत्री बहन अलका लांबा जी।